बॉलिवड इंडस्ट्री में बहुत से दिगज अभिनेता और अभिनेत्रिया हैं जिनोंने अपने अभिनाय के दम पर लाखों दिलों पर राज किया है इनी में से एक अभिनेता है अजे देवगन जो की बहुती साधारन से दिखते हैं लेकिन उनने अपनी जबर्दस एक्टिंग और एक्शन के बलबूते पर बॉलिवड इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई अजे देवगन को बॉलिवड का सिंगम भी कहा जाता है अगर हम अजे देवगन की एक्टिंग के बारे में बात करें तो एक्टिंग की मामले पर ये सब पर भारी पड़ते हैं अजे देवगन अक्शन के साथ साथ कॉमेडी भी बहुत अच्छी कर लेते हैं नबे के दशक में उन्होंने बहुत सी बॉलिवड के हिट फिल्मों में अलग-लग हिरोईंस के साथ काम किया लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बॉलिवड में तीन अभिनेत्रियां ऐसी भी है जो अज़े देविन के साथ कभी काम नहीं करना चाहती अब कौन है ये तीन अभिनेत्रियां जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अज़े देविन के इतने दमदार अभिने के लिए लाइक तो वीडियो पर बनताई है प्रियंका चोपडा जो अभिनेत्री अजे देविन के साथ काम नहीं करना चाहती इस लिस्ट में सबसे पहला नाम अभिनेत्री प्रियंका चोपडा का है प्रियंका चोपडा का नाम उन अभिनेत्रियों में शामिल है जिन्होंने सल्मान खान और शारुक खान के साथ तो काम किया लेकिन कभी भी आमिर खान के साथ किसी फिल्म में नजर नहीं आई इसके अलावा प्रेंगा चोपड़ा ने अब तक के अपने करियर में बहुत सी हिट फिल्मों के साथ साथ अलग अलग अभी नेताओं के साथ काम किया लेकिन उन्होंने कभी भी अजे देवगन के साथ किसी भी फिल्म में काम नहीं किया प्रियंका चोपड़ा के पास अजे देवगन के साथ काम करने की कई प्रस्तावाए लेकिन उन्होंने अजे देवगन के साथ काम करने से साफ मना कर दिया प्रेंगा चोपणा ने अजय देवगन के साथ काम करने से क्यों मना किया ये तो उनसे बहतर कौन जान सकता है कट्रीना कैफ बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में मशूर अभिनेतरी कट्रीना कैफ का नाम बेस लिस्ट में आता है इन्होंने अपने फिल्मी करियर के शुरुआत फिल्म बूम से की थी लेकिन ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई केट्रीना ने अपने अब तक के सफर में बहुत सा भी नेताओं के साथ काम किया आपकी जानकारी बता दें कि सूपर हर्ट फिल्म सिंगहम के लिए केटरेना कैफ को चुना गया था लिकिन इस परस्ताव को केटरेना ने मना कर दिया दिपिका पादूकॉन दिपिका पादूकॉन ने अपने फिल्मी करियर के शुरु STEM ओम शांतीोutes ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल साबित हुई दिपिका पादु को उनने बॉलिवुड के बहुत से सूपरईट फिल्मों में काम किया लेकिन उन्हों ने अज़ेदेवगन के साथ काम करने से साफ मना कर दिया अब ये भिनित्रिया क्यों सूपरस्टार अज़ेदेवगन क के साथ काम करना नहीं चाहती इस मामले में इन्होंने कभी खुलकर मीडिया वालों से बात नहीं की लेकिन जब भी इन अबनेत्रियों को जदेव उनके साथ काम करने का उफर दिया जाता है तो ये साफ मना कर देती हैं दोस्तों आप इन तीनों अबनेत्रियों में से किसको ज प्रज़ेते हों उनके साथ काम करते हों देखना चाहते हैं अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बलूर से जुड़ी से भी खबरों को सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें